Hi everyone, welcome back to the new market analysis video. तो आज की वीडियो में हम लोग बेसिकली करते क्या हैं, निफ्टी और बैंक निफ्टी की बात करते हैं। साथ ही साथ हम लोग कुछ ऐसे स्टॉक्स देखते हैं जो कि इस समय भी ट्रेडिंग के लिए अच्छे हैं, जिसमें आप पोजिशनल ट्रेड करने की कोशिश कर सकते हो, साथ ही साथ उनको आप स्विंग ट्रेड के लिए भी अपनी वॉच लिस्ट में ऐड कर सकते हो। तो चलिए सबसे पहले हम लोग आज निफ्टी का एनालिसिस कर लेते हैं, उसके बाद बैंक निफ्टी पे चलेंगे एंड उसके बाद मैं आपको स्टॉक्स बताने वाला हूँ। तो आज जो निफ्टी का एनालिसिस है प्लीज़ उसको ध्यान से देखिएगा, क्योंकि सबसे पहले मैं आपको एक यहाँ पे चीज़ दिखाना चाहता हूँ। ये जो आपको कैंडल देखने को मिल रही है, इसे हम लोग एक बेयरिश कैंडल पैटर्न बोलते हैं। नाउ काफी सारे कम्युनिटी के मेंबर्स होंगे जिनको इस कैंडल पैटर्न के बारे में पता होगा, तो नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर नाम लिखिएगा ताकि बाकी लोग भी उसके बारे में पढ़ सकें। अगर कोई नाम नहीं लिखता है तो मैं भी जरूर इसका आंसर आपको नीचे कमेंट सेक्शन में दे दूंगा। अब अगर यहाँ पे एक बेयरिश कैंडल पैटर्न बन चुका है तो हम लोगों को करना क्या चाहिए, क्या हम लोग को निफ्टी को शॉर्ट करना चाहिए या फिर हम लोगों को बाई करना चाहिए? तो सबसे पहली चीज, बाई तो हम लोग करेंगे नहीं क्योंकि यहाँ पे हम लोग को बेयरिश पैटर्न दिख रहा है। यहाँ पे हम लोग सेल भी इस वजह से नहीं करेंगे क्योंकि हो सकता है कि इसका सिर्फ और सिर्फ टारगेट इतना छोटा सा हो एंड उसके बाद मार्केट फिर से रिवर्स कर जाए। क्योंकि मार्केट अप ट्रेंड में, इस वजह से हम लोग इसे शॉर्ट करने के बारे में नहीं सोचेंगे। यहाँ पे हम लोग को बेयरिश पैटर्न देखने को मिल रहा है, इस वजह से यहाँ पे हम लोग बाई का ट्रेड नहीं लेंगे। But on the other hand अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए निफ्टी में इन्वेस्ट करना चाहते हो तो मेरी तरफ से तो हमेशा आपके लिए यही राय रहेगी कि जितना ज़्यादा निफ्टी नीचे जाए उतना ज़्यादा आप लोग बाई करिए। यही चीज़ साबित करने के लिए मैंने खुद आपको यहाँ पे अपना बाइंग प्राइस दिखाया है। ये मेरा इस समय का निफ्टी का एवरेज प्राइस है जो मेरे ब्रोकर में पड़ा हुआ है, जो मेरे डीमैट अकाउंट में पड़ा हुआ है। मैं आपको कहीं स्क्रीनशॉट भी दिखा दूंगा। तो ऐसा नहीं कि मैं सिर्फ आपको बोलता हूँ कि निफ्टी में इन्वेस्ट करिए, मैं खुद भी पर्सनली करता हूँ एंड जितना ज़्यादा निफ्टी नीचे गिरेगा मैं उतना ज़्यादा उसमें इन्वेस्ट करूंगा। अब यहाँ से मेरे लिए नेक्स्ट टारगेट क्या हो सकता है निफ्टी में? फर्स्ट ऑफ ऑल आपका 19,200 का लेवल एंड उसके बाद आपका 18,900 का लेवल। सो ये दोनों लेवल आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर निफ्टी इनके बीच में आता है, रिवर्सल दिखाता है, तो यहाँ पे हम लोग स्विंग ट्रेड के बारे में भी सोच सकते हैं। फिलहाल के लिए मैं यहाँ पे सिर्फ लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के बारे में बात कर रहा हूँ। अब चलते हैं बैंक निफ्टी के ऊपर और देख लेते हैं उसमें मेरा क्या एनालिसिस है। सो, यहाँ पे आप लोग बैंक निफ्टी का वीकली चार्ट देख पा रहे हो। सिंपल सा यहाँ पे मेरा एक एनालिसिस है। बैंक निफ्टी ने यहाँ पे डबल टॉप पैटर्न फॉर्मेशन करा है, उसके साथ सेम यहाँ पे भी आपको वही बेयरिश पैटर्न देखने को मिल रहा है जो हम लोग को निफ्टी में दिखा था। अब यहाँ पे भी वही सब कुछ सेम चीजें हैं। आपको यहाँ पे शॉर्ट नहीं करना है मार्केट को, आपको यहाँ पे लॉन्ग नहीं जाना है स्विंग ट्रेड के लिए, आपको यहाँ पे बाइंग करनी है लॉन्ग टर्म के लिए। और लॉन्ग टर्म के लिए सबसे बेस्ट लेवल कौन सा रहेगा, 43,500 के आसपास का। अगर इसका ब्रेकडाउन आता है इन फ्यूचर तब हम लोग उस पर बात कर लेंगे, क्योंकि हर वीक यहाँ पे मैं आपको मार्केट एनालिसिस का वीडियो शेयर करता हूं। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम लोग 20,000 के बहुत ज्यादा क्लोज हैं। मैं जानता हूं कि 2,000 सब्सक्राइबर्स कम नहीं होते हैं, बट स्टिल मैं जानता हूं कि आप लोग उसे कंप्लीट करा दोगे। फिलहाल के लिए यहां पे हम लोग और क्या कर सकते हैं, तो मेरे हिसाब से आपको जितने भी आपके स्विंग ट्रेड्स हैं या फिर जितने भी आपके रिस्की स्टॉक्स हैं जिसमें आपने एंट्री लेके रखी है, या तो आप उनकी पोजिशंस को इंक्रीज ना करिए या फिर आप प्रॉफिट्स को बुक करने के बारे में सोचिए। क्योंकि अगर आपका 20-30% का प्रॉफिट हो रखा है तो उसमें से 40% प्रॉफिट बुक करना कोई गलत चीज नहीं है ऐसे मार्केट में। क्योंकि यहां पे देखिए, मैं अभी आपको सिर्फ ये बता सकता हूं कि बैंक निफ्टी का नेक्स्ट सपोर्ट क्या है 43,000 का, बट इसके आगे क्या हो सकता है, अगर ब्रेकडाउन आ जाता है तो आपको सीधे सीधे 42,000 के आसपास बैंक निफ्टी दिखेगा। तो अगर यहां से आपको 5 टू 6% बैंक निफ्टी गिरता हुआ दिखेगा तो जितने भी रिस्की बैंकिंग के स्टॉक्स होंगे वो कम से कम आपके 10% गिर जाएंगे, तो आपका प्रॉफिट खराब हो जाएगा।
एंड अगर आप एक रिस्क टेकिंग ट्रेडर नहीं हो तो आप यहाँ पे इस समय स्विंग ट्रेडिंग करना थोड़ा सा कम कर सकते हो। ये नहीं कह रहा हूं मैं कि आप बंद कर दो, लेकिन मैं आपसे यही कहूंगा कि अगर आप वन लाख रुपीस का कैपिटल यूज करते हो तो इस समय यहाँ पे मार्केट में फिफ्टी थाउजेंड का कैपिटल यूज करो, that's it. So I hope कि आपको दोनों एनालिसिस अच्छे से समझ में आ गए होंगे। अपसाइड का टारगेट मैं अभी आपको नहीं बता रहा हूं, क्योंकि जब तक यहाँ पे आपका ये लेवल ब्रेक नहीं हो जाता जो कि डबल टॉप का लेवल है, तब तक बैंक निफ्टी यहाँ से कहीं ज्यादा ऊपर नहीं जाने वाला। हो सकता है अगर ऊपर आए भी तो वापस से यहीं से रिजेक्शन लेके नीचे आ जाए। इस वजह से जब ये लेवल आपका अच्छे से ब्रेक हो जाएगा तब हम लोग अपसाइड के टारगेट्स की बात करेंगे। फिलहाल के लिए चलते हैं स्टॉक्स के ऊपर, तो आप अपना फोकस थोड़ा ज्यादा बढ़ा लीजिएगा। सो गाइस, जैसा कि मैंने आपसे कहा कि आज हम लोग पोजिशनल ट्रेड पे ज़्यादा फोकस करने वाले हैं। एक मेरा वीडियो और आएगा स्विंग ट्रेडिंग की वॉचलिस्ट का, वो आप जरूर देखिएगा। फिलहाल के लिए इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि कौन से ऐसे स्टॉक्स हैं जिन्हें आप दो से चार महीने के लिए होल्ड करने के बारे में सोच सकते हो। इसमें आपको ज़्यादा फंडामेंटल्स के डीप में जाने की जरूरत नहीं है, स्टिल थोड़ा बहुत आप अपनी तरफ से देख लीजिएगा। तो सबसे पहले यहाँ पे हम लोग का स्टॉक का नाम है इरिस। इसमें क्या हो रहा है वो भी चलिए मैं आपको बता देता हूँ। दो हज़ार अट्ठारह का एक लेवल है जो स्टॉक ने यहाँ पे रेजिस्टेंस बनाया था, जैसे वो था आपका एट थर्टी से एट फोर्टी का लेवल। तो ये लेवल आपको याद रखना है, ये दो हज़ार अठारह का लेवल था, विच मींस कम से कम पांच साल हो चुके हैं स्टॉक ने अभी तक इस लेवल का ब्रेकआउट नहीं दिया था। बट अगर अभी आप देखोगे तो स्टॉक क्या कर रहा है वो दिखाने से पहले मैं आपको याद दिलाना चाहूंगा कि वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, आप लोग लाइक करना हमेशा भूल जाते हो। तो आगे आते हैं और देखते हैं कि दो हज़ार तेईस में स्टॉक ने ऐसा क्या करा है जो मैं आपके साथ इस स्टॉक को शेयर कर रहा हूं। तो सबसे पहले तो दो हज़ार अठारह में स्टॉक ने ट्राई करा, उसके बाद दो हज़ार इक्कीस के मिड में भी स्टॉक ने ट्राई करा, बट अगेन ब्रेकआउट नहीं दे पाया। देन फाइनली आके दो हज़ार तेईस के आसपास स्टॉक ने यहाँ पे आपको एक ब्रेकआउट देने की कोशिश फिर से दिखाई। यहां आप देख सकते हो अराउंड अराउंड जून से जुलाई के मंथ में। एंड फाइनली अब ये कैंडल आप देखो यहां पे जब स्टॉक ने ब्रेकआउट दिया है। अब ये कैंडल काफी ज्यादा स्ट्रांग है क्योंकि प्रीवियस कैंडल्स अगर आप देखोगे तो सबको इसने एक साथ इंगल्फ कर लिया है। यहाँ पे इतनी बड़ी कैंडल है, अगेन ऊपर से आपको रिजेक्शन तो देखने को मिल रहा है, बट हम लोगों का गेम प्लान क्या है ये मैं आपको बताना चाहता हूं। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो आज तक कोई भी वीकली कैंडल ऊपर क्लोज नहीं हुई है। सेम गोज विद आपका मंथली चार्ट, कोई भी मंथली कैंडल आज तक यहाँ पे क्लोज नहीं हुई है और सितंबर मंथ की कैंडल यहाँ पे क्लोज हो चुकी है। नाउ जो लोग एक बड़ा रिस्क ले सकते हैं और जो बड़े टाइम के लिए इन्वेस्ट करना चाहते हैं इस स्टॉक में, अगर आपको फंडामेंटल्स बहुत ज्यादा पसंद आ जाते हैं तो आप यहाँ पे भी किसी लेवल पे एंट्री ले सकते हो एंड अपना स्टॉप लॉस 800 के नीचे रख सकते हो। ये होगा आपका एक थोड़े से लॉन्ग टर्म का ट्रेड। अब यहाँ पे अगर हम लोग पोजिशनल ट्रेड की बात करें तो आप क्या कर सकते हो, आपको यहाँ पे रीटेस्ट का वेट करना है। ये जो कैंडल बनी है इतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग तो है, लेकिन ये जो इतनी बड़ी विक है ना, ये मुझे उतनी ज़्यादा पसंद नहीं आ रही है। तो आप लोग क्या कर सकते हो कि स्टॉक के रीटेस्ट होने का वेट कर सकते हो। अगर वापस से स्टॉक 840 के आसपास आके यहाँ से रिवर्सल दिखाता है तो आप एंट्री करने के बारे में सोच सकते हो। सेम आपका स्टॉप लॉस 800 का रहेगा, लेकिन इस बार आपका रिस्क थोड़ा सा कम हो जाएगा क्योंकि आप पहले तो 870, 880 पे बाई कर रहे थे, इस बार आपको हो सकता है कि 850 के आसपास ट्रेड मिल जाए। तो पहले जो आपका एसएल था 70 80 पॉइंट्स का, वो आपका हो जाएगा 50 पॉइंट्स का, एंड उसके बाद आप इसे ट्रेल भी कर सकते हो। नाउ अगर मैं सेम स्टॉक में आपको स्विंग ट्रेडिंग का एनालिसिस करके दिखाऊं तो आप यहां पे क्या कर सकते हो, अगर इस समय आप स्टॉक का मोमेंटम देखोगे तो बहुत ज्यादा आपको इस कैंडल में वीक देखने को मिलेगा, क्योंकि हम लोग डेली चार्ट देख रहे हैं तो हम लोग को और प्रिसाइज एंट्री करने का यहाँ पे मौका मिल सकता है। तो वो प्रिसाइज एंट्री आप कैसे कर सकते हो मैं आपको दिखा देता हूं। आप ये चीज हमेशा अपने स्टॉक के एनालिसिस में भी ट्राई करिएगा, क्योंकि हमेशा आपको मल्टी टाइम फ्रेम एनालिसिस करना चाहिए।
अब ये हो गया आपका एक ट्रेंड लाइन जो कि आपको क्लियरली देखने को मिल रही है। स्टॉक अगर नीचे आता है 835 का लेवल भी ब्रेक करता है तो आपको सपोर्ट देखने को कहां से मिल सकता है, 820 के लेवल से। तो अगर यहां पे कोई ऐसी ग्रीन कैंडल आपको देखने को मिल जाए सेम टू सेम, तो आप यहां पे भी बाई कर सकते हो। इवन आपको बस कोई बुलिश कैंडल देखनी है, एकदम ऐसा नहीं कि ऐसी ही कैंडल होनी चाहिए। अगर कोई बुलिश कैंडल या फिर बुलिश रिवर्सल पैटर्न आपको दिखता है तो आप यहीं पे एंट्री कर सकते हो। फिर आप सोचिए आपका स्टॉप लॉस और ज्यादा छोटा हो जाएगा अगर आपको यहाँ पे एंट्री मिल जाती है कहीं। I am sorry, चलिए हम लोग इसको यूज़ कर लेते हैं लॉन्ग पोजीशन। तो अगर आपको यहाँ कहीं एंट्री मिल जाती है तो आपका स्टॉप लॉस इन्हीं कैंडल्स जो प्रीवियस आपको स्विंग लो देखने को मिल रहा है वहीं पे आपका स्टॉप लॉस हो जाएगा। मतलब ये जो आपका स्विंग लो है यही आपका स्टॉप लॉस हो जाएगा एंड आपका मिनिमम टारगेट क्या रहेगा, इसका ऑल टाइम हाई। तो यहाँ पे आपका स्टॉप लॉस जो पहले सेवेंटी एट्टी पॉइंट्स का था वो ट्वेंटी फोर पॉइंट्स का हो जाएगा और आपका जो टारगेट है वो सेम आपका नाइन्टी फाइव पॉइंट्स का रहेगा, which is one is to four का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो। अब ये जो ट्रेड्स होते हैं स्विंग ट्रेडिंग वाले, जिसमें आप छोटे टाइम फ्रेम पे एंट्री लेते हो, इनका जो आपका विनिंग रेट होता है वो हमेशा कम रहेगा। किससे कम रहेगा, पोजिशनल ट्रेड से। और पोजिशनल ट्रेड का विन रेट किससे कम रहेगा, आपके मंथली इन्वेस्टमेंट से। तो I hope कि आपको बेसिक समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं हम लोग अपने सेकंड स्टॉक के ऊपर। ऑल राइट गाइस, तो हम लोग का सेकंड स्टॉक है लोधा, जिसको आप लोग मैक्रोटेक डेवलपर्स के नाम से भी जानते होंगे। इस स्टॉक में क्या हो रहा है चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले आपको वीकली चार्ट देखने को मिलेगा, तो मतलब इसका आपका विन रेट ज्यादा रहने वाला है स्विंग ट्रेडिंग से। 2022 के पहले स्टॉक ने यहाँ पे एक रेजिस्टेंस बनाया था जो कि आपका 750 लेवल्स का था। करेंटली स्टॉक आपका चल रहा है 800 पे। तो क्या आप यहाँ पे इसे बाई करोगे? मेरे हिसाब से हाँ कर भी सकते हो। इसका रीजन क्या है ये भी मैं आपको दिखाता हूँ। हमेशा मैं आपसे कहता हूँ ना कि रिटेस्ट के बाद बाई करो, तो इस स्टॉक में आपको एक परफेक्ट रिटेस्ट ऑलरेडी देखने को मिल रहा है। तो दो हज़ार इक्कीस के एंड में जो स्टॉक ने रेजिस्टेंस बनाया था, 2023 के एंड के आसपास आके स्टॉक ने उसी लेवल का हम लोग को ब्रेकआउट दिया है। इसको मैंने पहले भी शेयर करा था, अगर आपने इसे कैप्चर करा है तो जरूर मेरे साथ शेयर करिएगा अपना स्क्रीनशॉट। आपको WhatsApp का नंबर मेरा पता है, वहां पे आप आके मुझे बता सकते हो अगर आपको WhatsApp कम्युनिटी ज्वाइन करनी हो तो, क्योंकि हम लोग का न्यू बैच स्टार्ट होने वाला है थर्ड अक्टूबर से, बिकॉज थर्ड अक्टूबर से मार्केट खुलेगा एंड सेकंड अक्टूबर मतलब कल के दिन पे मैं वहां पे आपके साथ इंपॉर्टेंट क्लासेस शेयर कर दूंगा। तो अगर कोई ज्वाइन करना चाहता है, जो क्लासेस देखना चाहता है, जो सीखना चाहता है, तो वो इस नंबर पर आके मुझे मैसेज कर सकता है। अब आगे बढ़ते हैं, तो इस स्टॉक में क्या देखने को मिल रहा है, अगेन हम लोग डेली चार्ट पे आ चुके हैं। तो यहाँ पे आपको 2023 में एक परफेक्ट ब्रेकआउट देखने को मिलेगा, राइट। उसके बाद आपकी एक रिटेस्ट कैंडल भी बनी जो कि एक अच्छी रिटेस्ट कैंडल थी, एंड उसके बाद एक प्रॉपर रिटेस्ट यहाँ पे हम लोग को देखने को मिला है। प्रॉपर रिटेस्ट और रिटेस्ट कैंडल में फर्क क्या होता है ये अगर आप लोग को जानना है तो मैं आपको शॉर्ट में बता देता हूं कि जब स्टॉक आपका बहुत तेजी से ऊपर जाता है, फॉर एग्जाम्पल ये आपका रेजिस्टेंस है, स्टॉक ने यहाँ पे बहुत तेजी से अपसाइड का मोमेंटम दिखाया और उसके बाद सिर्फ एक दो कैंडल ऐसी बनी जिसने अपना प्रीवियस जोन टच करा और वापस से ऊपर चली गई। और एक प्रॉपर रिटेस्ट का मतलब क्या होता है, अगर स्टॉक ने एक अच्छे से तेजी दिखाई और उसके बाद धीरे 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 आके कम से कम हफ्ता या फिर दो हफ्ता लगा के यहाँ पे रिटेस्ट कंप्लीट करा और उसके बाद ऊपर जा रहे हैं। दोनों का अपना डिफरेंट काम होता है। यहाँ पे आपको दोनों देखने को मिल रहे हैं। ये आपकी रिटेस्ट कैंडल है और ये आपका एक प्रॉपर रिटेस्ट है जो यहाँ पे स्टॉक ने कंप्लीट करा है। इस कैंडल के हाई पे आप बाई कर सकते थे। करेंटली स्टॉक उतना ज्यादा रनअप नहीं हुआ है अभी भी, क्योंकि यहां से अगर हम लोग इसके टारगेट्स देखेंगे तो चलिए एक बार मैं आपको फिबोनाची से इसका मिनिमम टारगेट दिखा देता हूं। तो अगर हम लोग ब्रेकआउट लेवल से सबसे लोएस्ट लेवल को मार्क करेंगे तो इसका मिनिमम टारगेट 1000 के आसपास आएगा, जो कि यहां से भी कम से कम आपका 30-40% दूर है।
और यहाँ पे आपका स्टॉप लॉस क्या रहेगा, इसी कैंडल का लो। एंड यहाँ पे आपको एक पैटर्न भी देखने को मिलेगा। इस पैटर्न का नाम मुझे आप नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। काफी लोग इस पैटर्न का नाम लेते हैं बट यहाँ पे परफेक्ट मुझे देखने को मिल रहा है, तो इसका नाम मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। एंड यहाँ पे हम लोगों ने वीकली टाइम फ्रेम पे एनालिसिस कर लिया है, डेली पे भी देख लिया है। तो अगर आप एंट्री लेना चाहते हो तो आप कैसे ले सकते हो, देखिए दो तरीके एंट्री लेने के। फर्स्ट ऑफ ऑल आप इसके हाई को ब्रेक होने दीजिए, आपको डबल कंफर्मेशन मिल जाएगा क्योंकि स्टॉक ने ब्रेकआउट कर दिया है, रिटेस्ट कर दिया है। सबसे बेस्ट प्राइस आपका यहाँ पे रहता है कहीं ना कहीं 760 के आसपास, बट अगर आप इसको 840 के ऊपर बाई करोगे तो इसी ब्रेकआउट के नीचे का लेवल आपका स्टॉप लॉस हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल अगर आपने इस कैंडल के हाई पे बाई करा, मतलब ये आपकी ब्रेकआउट कैंडल है, इस कैंडल के आपने हाई पे बाई कर लिया तो यही ब्रेकआउट कैंडल का लो आपका स्टॉप लॉस रह जाएगा और ये इतना बड़ा स्टॉप लॉस आपका नहीं होगा। ऑन द अदर हैंड अगर आप यहां पे बाई करते हो तो अपनी पूरी क्वांटिटीज में बाई मत करिएगा, क्योंकि हो सकता है स्टॉक वापस से थोड़ा नीचे आके ऊपर जाए, तो आप यहां पे एवरेजिंग करने के बारे में सोच सकते हो। कंप्लीटली आप पे डिपेंड करता है कि आपका एनालिसिस मेरे एनालिसिस से मैच होता है कि नहीं। मेरे हिसाब से स्टॉक यहाँ पे इस समय डाउन ट्रेंड में है, तो अगर स्टॉक अपना कोई भी प्रीवियस लो ब्रेक कर देता है तो मार्केट के साइडवेज जाने के चांसेस बढ़ जाएंगे या फिर यहाँ पे डाउन ट्रेंड भी स्टार्ट हो सकता है। तो आप लोग प्लीज इस स्टॉक में फंसीएगा मत, आपको स्टॉप लॉस पता है, आपको टारगेट पता है, टाइम पे प्रॉफिट बुक करिएगा एंड अगर स्टॉप लॉस हिट होता है तो एग्जिट करिएगा। अपने एनालिसिस से जब आपका मेरा एनालिसिस मैच हो जाए तभी इसमें एंट्री लेने की कोशिश करिएगा, अदरवाइज अवॉइड करिएगा। साथ ही साथ आई होप कि आपको पूरा वीडियो पसंद आया होगा, आपने वीडियो को लाइक भी कर दिया होगा। एंड अगर आप WhatsApp Community के ज्यादा डिटेल्स जानना चाहते हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में जाके आप पढ़ सकते हो। Till then thank you so much for watching guys. हम लोग मिलते हैं किसी ऐसे ही अच्छे से वीडियो के साथ।